तो हलो वास्तो आज मैं आप से खशावत का ताओ एक नए और इस्पेशाल वीडियो और हां आज हम सर्फ ब्लैक होल के बाड़े बात करने बाले है बस ब्लैक होल फैट मोर वान टुधू ही ब्लैक होल होगा आज तो ब्लाक होनके बारे में पेला फैक दुनिया का सबसे बड़ा ब्लाक होले यह दो आप इसक्रिन में देख लिए अरे अर्च के और उसके बाद का फैक ए अर्थ के सबसे मतलब 9.5 थाउजन मिलियन किलोमीटर और उसका नाम है इस्क्रीन में देख लिजिए और तो और वह हमारी ग्यालेक्सी मिलकी होए में ही है मेरी जानकारी के हिसाब से और हाँ अर्ष भी ब्लाक होल बन सकता है कोई बीचिस ब्लाक होल बन सकती है अगर आप अर्ष को छोटा क दो जाते हैं तो आपने अंदर ही एक्स्वोजन कर लेता है इसके चलते उसकी फिजिकल बडीच टुक्रों बढ़ जाती है और हाँ यह light को भी absorb कर सकता है, मतलब light भी इस से बसकर नहीं जा सकती और तो light तो दुनिया को सबसे speed चलने वाले objects में एक है मतलब objects में एक में हैं, और सबसे speed चलने वाले objects और क्योंकि हम सिर्फ ब्याखरों के बारे में ही बात नहीं कर सकते हैं क्योंकि आप लग बहुताते हैं, तो हम एक दूसरे फैपनी बताते हैं और दूसरे फैपनी हम अपने galaxy के और universe के बारे में ही बताएंगे सारे galaxy है, कि उन में से एक अगर दूसरे galaxy में पहुंच गया और अगर हमारी और्ष में थोड़ा सा भी pollution ना होता, तो आप अपनी स्क्रिंग में देख सकते हैं कि आश्मान कैसा होता और हम अपने छप में सोते हुए पूरी galaxy को देख सकते हैं मतलब कि उनिवर्ष में कितने सारे galaxy हैं, वो सब हमने आखों से देख सकते हैं जैसे कि आप अपनी स्क्रिंग में देख सकते हैं बाई दोस्तों आज के लिए बस नहीं और हम वोप करते हैं तो हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा तो आज के लिए बाई बाई